दोस्तों, सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में घंटी का निशान जो दिखाई दे रहा होगा उसको दबा दें, जिससे कि मैं जो भी वीडियो डालूं सबसे पहले आपको देखने को मिले।
स्वागत है मेरे YouTube channel all in one channel में। आज की खबर दोस्तों फ्यूचर मेकर से संबंधित है। जैसा कि आप लोगों को पता है कि 5 फरवरी 2020 का दिन फतेहाबाद केस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था यहाँ पे, और आज इसका रिजल्ट आ चुका है। तो दोस्तों रिजल्ट देखने से पहले एक बात आप लोगों को बतानी थी कि आप लोग कमेंट्स काफ़ी गलत गलत करते हो, क्योंकि मैं कमेंट्स हमेशा ऑन करके रखता हूँ, लेकिन उसका कुछ लोग गलत फ़ायदा उठाते हैं, वहाँ पे कुछ गलत गलत कमेंट पर करते हैं। क्योंकि दोस्तों ऐसा है कि इस केस को ना मैं अपने हिसाब से चला सकता हूँ और ना मैं गलत कर सकता हूँ ना सही कर सकता हूँ। जो कोर्ट का फैसला होगा वही हम दिखाते हैं, और मैं जो भी न्यूज़ दिखाता हूँ वो बिल्कुल जो होता है वही दिखाता हूँ, उसमें मुझे ना कोई प्रॉफिट होता है ना मुझे कोई लॉस है। तो दोस्तों ऐसे कमेंट्स ना करें, क्योंकि जो भी न्यूज़ है वह सही कोशिश करता हूँ कि वो सही हो, उसमें कोई नमक मिर्च मसाला नहीं होता, जो रियल है वो है। और कमेंट्स हमेशा ऑन रहते हैं, लेकिन कमेंट्स थोड़ा ढंग से करें तो ठीक है, कुछ उल्टी उल्टी बातें लिखते हैं जिनका कोई कोई मतलब नहीं है। तो ज़्यादा नहीं करते दोस्तों, इसके डिटेल्स में चलते हैं और जानते हैं कि आज फ्यूचर मेकर के लिए आज का दिन कैसा रहा। जैसे कि आप लोगों को पता है कि फ्यूचर मेकर का जो फतेहाबाद है कोर्ट का मैंने वेबसाइट खोल के रखा है, और ये दोस्तों आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे जो डेट दी गई है वो बढ़ा दी गई है यहाँ पे, और नेक्स्ट डेट जो है तेरह फरवरी को दे दी गई है यहाँ पे। आप लोग देख पा रहे होंगे केस नंबर भी यदि आप लोगों को याद नहीं है तो थ्री थ्री फोर वन है, और इसकी पूरी डिटेल्स यहाँ पे है, रजिस्ट्रेशन डेट है इसका, यहाँ पे राधेश्याम जी का एड्रेस है, नाथूराम सुतार उनके पिताजी का नाम लिखा हुआ है, अन्य भी लोगों के नाम आप देख पा रहे होंगे। और इसके डिटेल्स में चलें नीचे तो यहाँ पे इसका हिस्ट्री दिया हुआ है कि इसका हिस्ट्री आप लोग देख पा रहे होंगे कि पहले सात आठ दो हज़ार उन्नीस को शुरू हुआ था, ये चार नौ को चला, फिर चार दस को इसका डेट दिया था, छः ग्यारह को दिया था, सत्ताईस ग्यारह, चार बारह, सोलह ग्यारह के बाद पाँच दो दो हज़ार बीस को इसका डेट दिया था, और इसका डेट नेक्स्ट दे दिया गया है तेईस फरवरी दो हज़ार बीस।
ऑर्डर कॉपी भी यहाँ पे आ गई है इसकी, कॉपी ऑफ ऑर्डर क्या क्या रहा, क्या फाइनल रहा उसका फाइनल ऑर्डर, तो इसको भी खोलेंगे दोस्तों। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे क्लिक करते हैं, पाँच दो दो हज़ार बीस में क्या लिखा हुआ है। जैसे हमने इसको क्लिक किया, यहाँ पे डेली स्टेटस में दिखा रहा है, आप लोग देख पा रहे होंगे, Radheshyam C M D son of Nathuram Sutar, और रीजन फॉर एडजॉर्नमेंट का लिखा है कि जज ऑन लीव, यानी मेरी समझ में तो यह आ रहा है कि जज जो है लीव पे है और नेक्स्ट हियरिंग है उसकी तेरह दो दो हज़ार बीस को, additional district and session जज, सीजन जज। तो ये मेरी तरफ से यही समझ में आ रहा है। और दूसरा जो यहाँ पे लिखा हुआ है, यदि हम यहाँ पे चलें, ये आप लोग देख पा रहे होंगे पाँच दो दो हज़ार बीस फाइनल ऑर्डर कॉपी में चलें दोस्तों, यहाँ पे क्लिक करता हूँ मैं, तो इसका जो स्टेटस आता है, जैसे मैं इसको डाउनलोड करता हूँ, इसमें बताता है हमें, आप लोग देख पा रहे होंगे प्रेजेंट नॉन में लिखा है कि file taken off today as I have to go to Chandigarh on पाँच दो दो हज़ार बीस for interactive session in the honourable high court in view of letter number इतना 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 इतना, therefore the case adjourned to तेरह दो दो हज़ार four for the same purpose as already fixed, all concern to be informed accordingly. तो दोस्तों यहाँ पे लिखा है उन्होंने कि मैं चंडीगढ़ चला गया था, जो भी उनका मैटर रहा होगा, संदीप गर्ग उनका नाम यहाँ पे लिखा हुआ है, Fatehabad A D J oblique M A C T oblique A S J Fatehabad. तो यहाँ पे उन्होंने लिखा है कि मैं चंडीगढ़ में था, मेरी समझ में जहाँ तक आ रहा है यही मतलब है। और इसका मतलब यही है कि वो यहाँ पे एबसेंट थे और उन्होंने नेक्स्ट हियरिंग उसको तेरह दो दो हज़ार बीस को दी गई है। तो दोस्तों ऐसे कुछ नहीं है कि उनकी हार हो गई है, ऐसा कुछ भी नहीं यहाँ पे। वो चंडीगढ़ कुछ काम अपने काम से गए हैं, ऑफिशियल काम से, तो इसलिए नेक्स्ट हियरिंग उसकी तेरह फरवरी 2020 को दे दी गई है। तो जैसे कि मैनेजमेंट ने पहले ही कहा था कि 30 से 40 दिन वर्किंग डे लगेंगे, तो उनका अनुमान सही है, वो भी अपनी तरफ से काम कर रहे हैं और जल्दी ही उम्मीद है कि जल्दी ही इसमें सही फैसला आएगा। सही वक्त पे सही फैसला सभी को मंजूर होता है और आएगा भी दोस्तों। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही।
यदि किसी को पता ना हो तो ज़रूर इस बात को शेयर करें औरों को भी, जिससे कि उनको पता लगे कि यहाँ पे कोई गड़बड़ नहीं है, बल्कि जज के एब्सेंट के कारण ये केस टला है, बाकी कुछ नहीं है यहाँ पे, ऐसा मुझे लगता है। बाकी आप लोग क्या सोचते हो मुझे पता नहीं। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जो भी नई खबर आएगी मैं आप लोगों को बताता रहूँगा। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, नीचे दो घंटी का बटन है उसको भी दबा दें साथ में। जय हिंद, जय भारत।